कहीं आपके घर का पानी आज आपके घर की बीमारियों का कारण तो नहीं है। हमारा शरीर बहत्तर परसेंट भाग पानी से बना हुआ है। हमारे किडनी, लीवर, हार्ट इसमें सबसे ज्यादा पानी का महत्व है, पर आज हम पानी पर ध्यान नहीं दे रहे, इसलिए आज हमारे घर में बीमारियां ज्यादा बढ़ रही है। तो क्या आपने कभी अपने घर के पानी को चेक करवाया है? पानी पीने लायक तभी होता है जब पानी में यह तीन प्रॉपर्टी या होनी जरूरी है। तो यह कौन सी तीन प्रॉपर्टी है हम आज आपको बताएंगे। पहले प्रॉपर्टी है माइक्रो क्लस्टर, यानी कि पानी का पतला होना। यह बहुत जरूरी है हमारे शरीर के लिए, क्योंकि हमारे शरीर में करोड़ों ट्रिलियन सेल्स है, उनको जरूर है पतले पानी की, लेकिन हम क्या दे रहे हैं? मोटा पानी जो हमारी बॉडी के सेल्स में अब्जॉर्ब नहीं हो रहा है। तो आज हम चेक करेंगे कि हमारे पानी मोटा है या पतला। तो हम दो गिलास में हल्दी ले रहे हैं। इस ग्लास में हम डाल रहे हैं टैप वाटर और दूसरे गिलास में जो मशीन से निकला हुआ KangenWater. तो हम तो दोनों ग्लास में हम डिफरेंट देख रहे हैं। जो पहले टैप वाटर वाला ग्लास में हल्दी पानी के साथ घुल नहीं गई है, नीचे बैठ गई है, और दूसरे गिलास में हल्दी KangenWater के साथ घुल गई है और इसमें से हल्दी में से क्रिकमिन नाम का अर्क बाहर खींच लाई है, यानी कि पानी इतना पतला है कि हल्दी के अंदर जाकर क्रिकमिन नाम का अर्क बाहर निकाल लेता है। तो यह ही काम हमारे शरीर में भी होता है कि हमारे शरीर में जो भी खराब टॉक्सिन से वह सब यह पानी इतना पतला है कि सेल्स में जाकर उसको बाहर निकलता है। इसलिए इसमें बेस्ट वाटर है KangenWater, क्योंकि हमारी बॉडी में 80 से 90 परसेंट पानी हमारे सेल्स में जाता है और इसलिए हमारी बॉडी को छह गुना ज्यादा हाइड्रेट रखता है।